दोस्तों लीडर की सबसे बड़ी गलती जो मुझे पता चली बहुत देर से पता चली इसलिए मैं आपको जल्दी बता रहा हूं कि लीडर क्या करता है कभी कभी पेस्पिटिंग हो या गुरुप की टीचिंग हो टेनिंग्स हो तो हम लोग क्या करते थे कि बस हमीं सिखाते थे सब कुछ चाहे 9 और और नइन कोर हो या 4 बैसिक्स हो, कार्डिनल रूल्स हो या पावर की बात कर दे हैं सब लोग हम ही बोलते थे और हम सोचते थे कि हम सिखाएंगे तब बात में पता चला कि नहीं ये सहीं नहीं है क्योंकि लीडर के पास तो बहुत सारी information होती है और उसे लगता है कि मेरे थ्रू जारी चाहिए तो मैं आज वह आपको बताने जा रहा हूं कि कभी भी आप ये गलती ना करें ये सबसे बड़ी mistake है अगर आप four basics कर रहे हैं तो four basics चार लोग इसे कराईए लिस्ट कोई बताएगा invitation call कोई और करेगा स्टेपी के बारे में कोई और बात करेगा and follow up follow through joining वो सब दूसरा आदमी बात करेगा यानि कि आप four basics में दो लोगों से भी करा सकते हैं अगर लोग जादे नहीं हैं तो चार से भी करा सकते हैं nine core आप nine लोगों से करा सकते हैं तो nine लोगों को आपने मौका दिया बात करने का हम अपनी टीम में बहुत सारे लोगों को लीडर को अपकमिंग लीडर्स को या जो लीडर बनने की तैयारी में हैं उनको मौका ही नहीं देते हैं इक या अदमी बात करता है और फिर स्टेज पर जब लीडर चड़ता है तो आपस में काना फुसी होती है और आपस में लोग बात करते हैं देखो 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 द लोग लेकिन ज्यादा तर ये कोशिश करनी चाहिए कि नए लोगों को चांस दीजिए जब आप 3% 6% 9% लोगों को बोलने का मौका देंगे वो लीडर बनेंगे तो हमने तो बहुत सारे लोगों चांसे नहीं दिया हमीं बोलते रहा है यह सब छोड़ी बरती है इसका ध्यारम रख्या जाए आपकी टेरिंग्स होती है तो आप मौका देजिए सिलवर भी बात करें प्लाटिनम आपकी टीम में है तो वह भी बात करें लेकिन जो जो जिनके पिन 9% है 12 है 15% है यानि उनको भी मौका देना चाहिए चोटे-चोटे टॉपिक्स उनको देने च रिख्यर यह बहुत बात ने पता चला है और मैंने पर सेमिनार्स में भी हमेशा कहा है कि लीडर से जरूर बलवाओ याद रखिए कि अगर आप बहुत जादा बोल रहे हैं तो आपको बहुत कम सुना जाएगा बहुत कम पसंद किया जाएगा अगर आपको टॉपिक दिया 10 मिनिट का 9 मिनिट में हम खत्म करेंगे या आदा खंटे का टॉपिक दिया आप 25 मिनिट में खत्म करेंगे लोग आपको सुनने को बेताब होंगे ज्यादा सुना जाएगा बहुत सारी ट्रेनिंग में मैंने देखा है कि लोग बहुत सारे सो कॉल लीडर्स सुना सुना के सुना सुना के लोगों को पका देते हैं बहुत जादा बाते करते हैं और बड़ी-बड़ी टीचिंग्स नहीं होनी चाहिए बड़ी-बड़ी टीचिंग्स छोटे ग्रुप्स में नहीं होनी चाहिए अगर आपका गुर्प सर्फ सिल्वर का है और आप टेनिंग दे रहे हैं तो या 15% का है तो आप महाँ पर टेनिंग में आप बहुत बड़ी-बड़ी चीजे बताना है चोटी-चोटी बाते बताएं कैसे 3% ब्रेक करना है 6% कैसे ब्रेक करना है चोटी-चोटी टॉपिक्स कैसे अपजिशन हैं उसके बारे में बात करें कैसे मिटिंग बुक होती है जूम मिटिंग कैसे बुक होती है फूर बेसिक्स हमेशा बताते रहे हैं यह बाते करनी चाहिए कभी-कभी हमारे हम छोटे ग्रूप में जहां अभी लोग नए हैं महां पर कभी-कभी हम लोग थ्री पावर्स की बात कर लेते हैं अच्छा नहीं है मैंने देखा है कई बार ऐसा होता है कि हमारी छोटी सी मिटिंग थी है ना 6% 9% की मिटिंग थी और वहां पर थ्री पावर्स इखा रहा है कोई है तो उसका लेवल आने दीजिए और कब बताना है चेक्वीड और अप्लाइन मेंटर तो यह चोटा पॉइंट है लेकिन अधिक चीज़ कीजिए चाहे आप वनोमन कर रहे हैं तो वनोमन में हम क्या करते थे कि नए लोगों को प्रोड़क्ट के बारे में बताने के लिए खाती थे कि आप बताओ और वह हैजिटेशन से खड़े होते हैं कि अरे मैं कैसे बताओंगा मुझे तो पता ही नहीं मैं त छक्रा करता था attach to video is such a speech में स्टीच पर जा रहो हैं तो मैं क्या बात करों वह देगो कहते थे तुम बहुत अच्छा हो अधुक्श तुम्हें लोग सुनते हैं और मैं भी सुनता हूं, मैं भी नोट्स मनाता हूं, तो मैं शरम आती थी मुझे, पर लेकिन उनका तरीका था कि वो लीडर्शिप को ट्यार कर रहे थे, तो मैं सोचता था, कभी भी सुभी जी नहीं बताते मुझे, कि आपको ये बोलना चाहिए, ऐसे बात करनी चाहिए, बताईए उनको कि आपने बहुत अच्छी बात की है, मुझे लगा कि मैं सुनता ही जाओ, सुनता ही जाओ, तो ऐसा करना चाहिए, इससे लीडर्शिप बनती है, कभी-कभी मैं 36, 9, 12%, 50% के जो मेरी टीम के लोग होते हैं, उसे मैं पूछता हूं कि आपके हिसाब से क्या हो क्या करना चाहिए, तो उनको लगता है कि पंकर जी हमसे पूछ रहे हैं, हमसे राय ले रहे हैं, तो उनके अंदर एक रेस्पेक्ट होती है, और उनके अंदर एक विश्वास आता है, कि हम भी इस लाइक हैं, दोस्तों किसी को आप अच्छा फील करा है ना, वो जिन्दगी मिलते थे, सैमिनार में तो लोग मुझे कहते थे, पंकर जी क्या मैं सेमिनार के बार के हैं, कि आप में ऐसी बात है कुछ है, विहां, आप से बात करने को दिल करता है, विहां कि मैं आपको हग कर सकता हूं? अऐ बहुत बढ़ा कॉंप्लींट होता था, एक लिए नहीं कह थ कि आपसे मुझे गले लगने का दिल करता है और समित भाद दुर्जी से मुझे हाथ मिलाने का दिल करता है हमारे हिम्मत में होती समित भाद दुर्जी से गले लगने की तो यह उनका अपना सोचना था कहने का मतलब है कि लोगों के करीब अगर जाना है आपको तो आपको उनक तो सुनना होगा उनको एप्रिशेट करना होगा उनको प्रमोट करना होगा तो अपने ग्रूप में हमेशा याद रखिए चाहिए आप घर में होम मेटिंग कर रहे हूं या कुछ भी कर रहे हो आप छोटे-छोटे लोगों को आज आप एसेट के बारे मताइए या आप गुल कहा कि अगर आप S8 के बारे में बता रहे हैं तो S8 के कुछ फाइदे या क्या बताने वाले वो सब कागेस पर लिख लीजे कागेस पर लिखने से क्या होता है कि वो देख के बताएगा तो उसे confidence रहेगा और सबसे बड़ी बात यह है कि उनको देखकर दूसरे लोग जो बैठ कि अपने गुरूप में किया तो बहुत duplication हुआ कुछ भी बता रहे हैं चाहे four basics बता रहे है नाइन पूर में से कोई step बता रहे हैं जो भी प्रड़क के बारे हैं बात कर रहे हैं आप देखके बताएगे अगर प्लैन भी दिखा रहे हैं तो प्लैन को ऐसे देखकर ऐसे ल रशान रुप करना है जिए बाधा IMPORTANT पाइंट है क्या सिखाना IMPORTANT नहीं कैसे जाले IMPORTANT है तो मैं छोटेचोटे points जो हैं इसमीशा मिसिंग करता था है मैं अपनी टॉक में वही बात कर रहा हूं जो मैंने मिस किया मैं किसे पूछता था यह लेस में की वाट इस डीस in this business, plan, कैसे दिखाना है, किसको डिखाना है, कितना दिखाना है, कितनी इंकम डिखानी है, कौन सोफ पॉइंट कवर करना है, उसको म्यक क्डॉलन्स का la protection franchising model निखाना हैं उसको Robert क जाकी का 4-4U कोडना दिखाना दिखाना जुआ कितनी inकम बतानी है प्लैटिनुम इनकम इनकम तक बताना है प्लैन यह ब कि अमिरे तक है बताना है यह अमरे ऑप बदाना है यह जाधा। इंपर्टन्ट पोसित उतने श्ट आप इंपर्टन लेते यह जो जरूर नहीं इसक्या नहीं जो जरुब नहीं एक निव ओदियस को क्या चाहिए तो आपको यह समझना पड़ेगा कि 3% वाले 6% वालों को क्या बताना है या जब आपने किसे ने जॉइन किया है और आप उसके साथ पहली मिटिंग कर रहे है तो फस्स मिटिंग में आप उसको क्या पूछ रहे हैं किया बता रहे हैं। कितना बता रहे हैं। कितना पहल आपके लेक्षाज के लाइक हैं। कौनसी किताब Protestant कर रहे हैं। कॉनसी ₹ॉड कर रहे है। क्या चीज भेज रहें हैं। इसेёмा नहीं युट नहीं एक नहीं और सचछा। वो स्टुडेंट है, 19 सार की एज है, मैं उसको पूछ रहा था कि उनके बारे में जान रहा था, तो कब से कम मैंने 10 मिनिट उनके बारे में जाना, उनके परिवार के बारे में जाना, उनका क्या हॉबी है, वो क्या पढ़ना चाहते हैं, क्या करियर सोच रहे हैं, क्या उनको सुनना है, फिर मैंने पूछा, आपको मुझसे कुछ पूछना है क्या है, तो उनने बोला है, मुझे आपके बार में जानना है, तो मैंने का मैं भेजता हूं उसको, फिर मैंने, तो मुझे उनको समझना है, मुझे उसको बहुत टीचिंग नहीं देनी है, हम बहुत गर करतिया करते थे जाइंग कराने के बाद उसको बहुत सरे टूल्स देते थे तो यह यह दोसर टॉपिक है यह लेकिन बताने चाहता हूं कि अपने गृप में नए ने लोगों को एप्रिशेट करो एप्रिशेशन एडिटिकेशन प्रोमोशन्स केरिंग लिस्निंग कम कॉल करन उनको ज्यादा कॉल करने से खराब हो जाता है ज्यादा कॉल करने से गृप खराब हो जाता है ज्यादा कॉल करने से गृप खराब हो जाता है सबसे बढ़िया काम तब होगा लोग करेंगे जब उनको पता चल जा कि आप उन्हें देख नहीं रहे हैं कि बात्यान रखिएगा